नमस्कार, स्वागत है आपका मैकटेक आईटीआई यूट्यूब चैनल में। मैकटेक आईटीआई यूट्यूब चैनल में हम आपके लिए लेकर के आए हैं Madhya Pradesh ITI training officer fitter trade के एग्ज़ाम की तैयारी। वैसे आज जो ये वीडियो हम बना रहे हैं ये FITTER TRADE के लिए नहीं बल्कि हर ट्रेड के लिए है। सभी ट्रेड्स में आपको पता है कि 25-25 नंबर के जो क्वेश्चंस हैं, 25-25 जो क्वेश्चंस हैं वो नॉन टेक्निकल से आने वाले हैं। नॉन टेक्निकल में आपके साइंस भी पूछ सकता है, मैथ्स भी पूछ सकता है और रीजनिंग भी पूछ सकता है और साथ ही साथ करंट अफेयर्स भी पूछ सकता है। तो इसका एक वीडियो हमने कल रिलीज़ किया था जिसमें हमने 25 IMPORTANT QUESTIONS डिस्कस किए थे। आज हम कुछ IMPORTANT QUESTIONS भी डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट तथ्यों को भी हम देखेंगे। तो अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे हमारे आने वाले वीडियोस आपसे मिस ना हो। एग्जाम के लिए टाइम ज़्यादा बचा नहीं है तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पूरा देखिए जिससे आपके एग्जाम की तैयारी अच्छे से हो सके। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दिया करिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लिया करिए, क्योंकि इससे हमारे जो वीडियोज़ हैं वो उन लोगों तक पहुंच सकते हैं जिन लोगों को शायद इसकी ज़रूरत हो। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं Madhya Pradesh ITI training officer vacancy की नॉन टेक्निकल exam preparation, जिसका पहला क्वेश्चन आपके सामने है। हाल ही में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जो छाछठवीं पुण्यतिथि थी वो कब मनाई गई थी? भीमराव अंबेडकर की, भीमराव अंबेडकर जी जो कि संविधान निर्माता कहलाते हैं, इनकी छाछठवीं पुण्यतिथि कब मनाई गई? 6 सितंबर डेट है, बिल्कुल एग्जैक्ट ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब कुछ तथ्य देख लेते हैं 6 दिसंबर से, 6 दिसंबर को, को उनकी पुण्यतिथि है। अब कुछ तथ्य देख लेते हैं। 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस होता है, ये सब नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस होता है। बीएसएफ का अंठावनवां स्थापना दिवस मनाया गया है। 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया गया है। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, गुलामी के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। तीन दिवस, 3 दिसंबर को विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, विकलांग जिन्हें, सॉरी दिव्यांग कहना चाहिए, दिव्यांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस, अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस और 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस। तो बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, हाल ही में अडानी ग्रीन्स, अडानी ग्रीन्स आप जान ही गए होंगे, अडानी ग्रुप का जो ग्रीन प्रोजेक्ट है जिसमें इकोसिस्टम डेवलप करने के लिए और जो है non conventional sources of energies का यूज़ करने के लिए जो प्रोजेक्ट तैयार किया गया है, हाल ही में अडानी ग्रीन्स का कहाँ तीसरा हाइब्रिड पावर प्लांट लगाया गया है? ऑप्शन है कोलकाता, जैसलमेर, दिल्ली या इंदौर। सही आंसर है जैसलमेर।
अब इसके बारे में कुछ तथ्य जान लेते हैं। Adani green energy limited A G E L ने राजस्थान के जैसलमेर में 450 मेगावाट की क्षमता वाले तीसरे हाइब्रिड पावर प्लांट की शुरुआत की है। इसके बाद ए जी ई एल 1440 मेगावाट की परिचालन क्षमता के साथ दुनिया की सबसे बड़ी विंड सोलर हाइब्रिड पावर उत्पादक कंपनी बन गई है। ये ध्यान रखिएगा, अगर ऐसा कोई प्रश्न आता है कि दुनिया की सबसे बड़ी विंड सोलर हाइब्रिड पावर उत्पादक कंपनी कौन है, तो उसमें अडानी ग्रीन्स का नाम है। ठीक है, टोटल कैपेसिटी 1440 मेगावाट, जैसलमेर में साढ़े चार सौ मेगावाट का प्लांट ये लगा है। Non conventional sources of energy को यूज़ कर रहे हैं, गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में किस आईआईटी ने समुद्र की लहरों से बिजली बनाने के लिए ओशियन वेब एनर्जी कन्वर्टर विकसित किया है? ओशियन वेब एनर्जी कन्वर्टर विकसित किया है। सही आंसर आईआईटी मद्रास है। आप ऑप्शन में देख सकते हैं, रेड कलर से इसे मार्क किया गया है। आईआईटी मद्रास में ये डेवलप हुआ है। अब आईआईटी मद्रास से संबंधित कुछ तथ्यों को जान लेते हैं। आईआईटी मद्रास ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है। अगर क्वेश्चन इस तरह का बनता है कि आईआईटी मद्रास ने हाल ही में कौन सा अवार्ड जीता है, तो राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार। <clears throat> सॉरी। फिर अगला पॉइंट है, नासा और आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने अंतरिक्ष स्टेशन में सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किया है। प्रश्न इस पे भी बन सकता है कि आईआईटी मद्रास का इन्वॉल्वमेंट नासा के साथ किस प्रोजेक्ट में था, तो सूक्ष्म जीवों के अध्ययन के प्रोसेस में। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने आईआईटी दिल्ली में आई इन्वेंटिव का उद्घाटन किया है। फिर एक और पॉइंट है, भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी मद्रास ने नीलेकणी केंद्र लॉन्च किया है। ये अच्छा IMPORTANT क्वेश्चन बनता है, नीलेकणी केंद्र आईआईटी मद्रास ने लॉन्च किया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हाल ही में किस संगठन ने वैश्विक जल संसाधन रिपोर्ट 2021 जारी की है? संगठन का नाम है विश्व मौसम विज्ञान संगठन। विश्व मौसम मौसम विज्ञान संगठन। इसमें कंफ्यूजन आपको विश्व जल संगठन में हो सकता है, पर मौसम विज्ञान संगठन ने जारी किया है। हाँ, और विश्व मौसम मौसम विज्ञान संगठन को डब्ल्यू एम ओ भी शॉर्ट में कहा जाता है। हाल ही में डब्ल्यू एम ओ ने अपनी पहली वार्षिक state of global water resources report 2021 में जारी की है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हाल ही में एनडीडीबी और अमूल किस देश को दूध उत्पादन बढ़ाने हेतु तकनीक सहायता प्रदान करेंगे? सही आंसर है श्रीलंका। तो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि अमूल का इन्वॉल्वमेंट किस देश में दूध उत्पादन के लिए को बढ़ावा देने के लिए हो रहा है, तो उसमें भी आपका ऑप्शन श्रीलंका होगा।
अच्छा, अब श्रीलंका से जुड़े हुए कुछ तथ्य देखते हैं। 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेज़बानी श्रीलंका करेगा। श्रीलंका के उपन्यासकार सेहान करुण तिलका ने उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है। यानी 2022 का बुकर पुरस्कार किसको मिला है? श्रीलंका के करुणा तिलका, श्रीहान करुणा तिलका को मिला है। ठीक है, चीन को पछाड़कर भारत श्रीलंका का सबसे बड़ा ऋणदाता देश बन चुका है। यानी भारत ने चीन से भी ज़्यादा ऋण दे दिया है श्रीलंका को। श्रीलंका ने देश में आने वाले पर्यटकों के लिए लंबा वीज़ा जारी करने का फैसला किया है। भैया इनके पास कुछ है नहीं, तो जो भी पर्यटक आएंगे तो फिर वो जो है जाहिर है ज़्यादा दिन रुकेंगे तो उनकी कुछ इकॉनमी डेवलप होगी, कुछ पैसा पहुंचेगा वहाँ इनके। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। अर्जुना रणतुंगा, आपने सुना होगा, क्रिकेटर रहे हैं। अर्जुना रणतुंगा को श्रीलंका के खेल परिषद के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये श्रीलंका से जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स थे। अब आइए कुछ और क्वेश्चंस देखते हैं। इनमें हम ऑप्शंस नहीं रख रहे हैं, डायरेक्ट जो है आंसर्स दे रहे हैं। चौराहे पर ये साइंस रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, तो इनको ध्यान से देखिएगा। चौराहों पर पानी के फुहारे में गेंद नाचती रहती है क्योंकि पानी का वेग अधिक होने से दाब घट जाता है, यानी प्रेशर कम हो जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, यदि द्रव्यमान परिवर्तित हुए बिना पृथ्वी अपनी वर्तमान त्रिज्या की सिकुड़कर आधी रह जाए तो दिन कितने घंटे का होगा? बारह घंटे का। ठीक है, यदि किसी पिंड को पृथ्वी से ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाए तो पिंड पृथ्वी पर कभी नहीं लौटेगा। अगला प्रश्न है, उपग्रह में समय ज्ञात करने के लिए अंतरिक्ष यात्री को क्या प्रयोग करना चाहिए? स्प्रिंग घड़ी। यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट कम हो जाए किंतु द्रव्यमान वही रहे तो पृथ्वी तल का गुरुत्वीय त्वरण, गुरुत्वीय त्वरण यानी समझ रहे हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, वो दो परसेंट घट जाएगा। यदि एक परसेंट इसका रेडियस कम हो जाएगा पृथ्वी का लेकिन वॉल्यूम सेम रहेगा तो इसका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दो परसेंट घट जाएगा। दाब का मात्रक यानी प्रेशर का मात्रक क्या है? पास्कल। खाना पकाने का बर्तन कैसा होना चाहिए? उच्च विशिष्ट ऊष्मा का निम्न चालक का, यानी हाई थर्मल कंडक्टिविटी है ना। नेक्स्ट, झरने में जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है। केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक कितना होता है? Zero degree kelvin. Botany शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ग्रीक। ये इंपॉर्टेंट है बॉटनी, मतलब ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, इसमें से बॉटनी वाला जो है इंपॉर्टेंट लग रहा है। अब ये क्यूरी किसकी इकाई है? क्यूरी, मैडम क्यूरी के नाम पर ये क्यूरी बना है, तो किसकी इकाई हो सकती है? रेडियो एक्टिव की, है ना।
किस रंग की तरंग धैर्य धैर्य सबसे कम होती है? फ्रीक्वेंसी सबसे कम होती है बैंगनी यानी वायलेट, है ना। विबग्योर वी, वी की फ्रीक्वेंसी कम होती है, आर की वेवलेंथ कम होती है रेड की, है ना। लास्ट में अगले क्वेश्चन में चलते हैं। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोल दिया जाए तो कमरे का ताप बढ़ जाएगा घट जाएगा? कमरे का ताप बढ़ जाएगा। अगला क्वेश्चन में कितने रंग होते हैं? हाँ, ये क्वेश्चन पूरा नहीं है, ये एक्चुअली बेसिक कलर्स कितने होते हैं ये पूछ रहा है। तो बेसिक कलर्स सात होते हैं, V I B G Y O R, VIBGYOR, है ना, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. Next question, second pendulum का आवर्त काल क्या होता है? दो सेकेंड। भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? बेंगलोर में। पराध्वनिक विमानों की चाल क्या होती है? ध्वनि की चाल से अधिक। भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसी किसकी शपथ दिलाई जाती है? हिपोक्रेट्स की। कार में रेडिएटर का क्या कार्य होता है? इंजन को ठंडा रखना। मनुष्य के शरीर का तापमान कितना डिग्री, कितने डिग्री सेल्सियस होता है? 37 डिग्री सेल्सियस। दूर दृष्टिदोष से पीड़ित व्यक्ति को निकट की वस्तुएं दिखाई नहीं देती। किताब के ऊपर रखे किसी लेंस को ऊपर उठाने पर यदि मुद्री अक्षरों का आकार बढ़ता हुआ दिखाई देता है तो लेंस कैसा होगा? उत्तल। यदि किसी लेंस से अक्षरों का आकार छोटा दिखाई देता है तो लेंस अवतल होगा। तारे टिमटिमाते किस कारण से हैं? परावर्त, आप अपवर्तन के कारण। तो ये थे आज की क्लास के साइंस के रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट्स और जीएस से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए, उस रिलेटेड फैक्ट्स भी डिस्कस किए। इनमें करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस भी थे और साथ ही साथ इसमें साइंस रिलेटेड क्वेश्चंस भी थे। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपने पूरा देखा होगा और इसमें से जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं उनको आपने नोट किया होगा। हम इस तरह की वीडियोस लेकर के आते रहेंगे। टिल then मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।